तो सॉफ्टवेयर क्रैकिंग और Reverse Engineering के इस नए ट्यूटोरियल में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आप लोगों को याद होगा, पिछले ट्यूटोरियल में मैंने आप लोगों को समझा दिया था कि किस टाइप से जंप फ़ंक्शन काम करते हैं, कंडीशनल जंप क्या होती है, अनकंडीशनल जंप क्या होती है, इन सब चीज़ों के बारे में बारे में हम लोगों ने पिछले ट्यूटोरियल में देख लिया था। आई होप कि आप लोगों ने वो पिछला ट्यूटोरियल अच्छे से देखा होगा। और जो लोग नए जुड़े हैं अभी मेरे साथ, भाई वो लोग पहले आई बटन पे जाइए, वहाँ पे जाके पूरा भाई ये Reverse Engineering वाला ट्यूटोरियल शुरुआत से फॉलो कीजिए, जहाँ तक तीन वीडियोस पड़ चुकी हैं, तीनों को देखिए, उसके बाद आप लोग इसको देखिएगा। तो जैसे कि मैंने आपको पिछले ट्यूटोरियल में बताया था कि जब भी हम लोग इस जगह पे आ जाएं, सबसे पहले क्या होता है, हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम वाला कोड होता है। तो अब जब हम लोग यहाँ पे रन के ऊपर चले जाते हैं, जैसे हमने रन दबाया, तो अब यहाँ से हमारा एंट्री पॉइंट आता है। और एंट्री पॉइंट किसे कहते हैं हम लोग, जहाँ से हमारा प्रोग्राम स्टार्ट हो रहा है। पर एंट्री पॉइंट भी आपको सही सही कब मिलेगा, जब आप लोग यहाँ ऑप्शन में जाके ये जो मैंने सेटिंग्स बताई थी इनको आप लोग ठीक ठाक यहाँ से कर लोगे। अगर ये सेटिंग करने से पहले आप लोगों ने यहाँ पे रन किया यार ये सब किया, तो जैसे कि मैंने अपनी video में आपको बताया था कि मैंने गलती की, पहले बिना सेटिंग किए किया और मुझे एक फेक एंट्री पॉइंट मिल गया था, मतलब गलत, जहाँ पे कुछ और कोड्स थे, कुछ और एरर्स थे, ठीक है। तो हमें उन तक नहीं जाना है फिलहाल अभी अभी, और हम लोगों को जहाँ तक देखिए इसी तक जाना है। और दरअसल कंफर्मेशन अभी नहीं है मेरे पास कि वो फेक था या रियल था, बट मुझे ऐसा लगा कि वो फेक एंट्री पॉइंट था। पर चलिए कोई बात नहीं, हम लोग अभी यहाँ पे हैं, ठीक है। तो मैंने आपको पिछली video में बताया था जंप फ़ंक्शन के बारे में, इस video में आपको बताने वाला हूँ कॉल फ़ंक्शन के बारे में, ठीक है। तो आइए हम लोग देखते हैं यहाँ पे क्या है हमारे पास। ये है कॉल फ़ंक्शन। अब ये कॉल फ़ंक्शन क्या है, जैसे कि मैंने जंप फ़ंक्शन के बारे में आपको बताया था, जंप फ़ंक्शन यहाँ पे जैसे ये लिखा हुआ है जे एम पी जंप। सबसे पहले मैं स्टेप ओवर करता हूँ। I know कि मतलब आई थिंक सो कि आप लोगों को स्टेप ओवर के बारे में पता होगा, मैंने वीडियोस में बताया है अपने, ठीक है। तो स्टेप ओवर करते हैं हम लोग, और करते हैं और करते हैं, और यहाँ पे जैसे ही जंप में हम लोग पहुंचेंगे तो ये क्या बता रहा है, इस फ़ंक्शन के इस जगह पे ये जो एड्रेस है इस जगह पे यहाँ से जंप होगी, इस जगह से जंप होगी और वहां पे जो भी इंस्ट्रक्शंस लिखे होंगे उनको एग्जीक्यूट किया जाएगा। उसके बाद हम लोग यहाँ पे आगे बढ़ेंगे। तो अगर आप लोग ध्यान से देखो तो यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः, छः नंबर का ही यहाँ पे एड्रेस दिखा है, पर यहाँ पे जितने भी रैम के एड्रेस है वो ज़्यादा है। तो आप लोगों को क्या करना है, ये दो ज़ीरो छोड़ के इन एड्रेसेस को देखना है यहाँ लास्ट वाले, ठीक है। तो आप लोग यहाँ मैनुअली पहले खुद से जाके देख सकते हो जंप कहाँ कर रहा है। आप लोगों को इतना मतलब अपने आंखों के ऊपर भरोसा होना चाहिए कि किस जगह पे जंप करेगा ये, ठीक है। तो ये तो रहा हमारा जंप वाला सेक्शन। अब यहाँ पे देखिए मैंने स्टेप ओवर किया जैसे ही तो जंप हो गई है। अब हम लोग क्या करेंगे, कॉल फ़ंक्शन के बारे में जानेंगे, ठीक। तो हम लोग कॉल फ़ंक्शन के पास ले आते हैं अपने आप को। तो ये रहा हमारा कॉल फ़ंक्शन। जब भी हम लोग कॉल फ़ंक्शन के पास आते हैं या कॉल फ़ंक्शन के ऊपर जाते हैं और उसके बाद जब भी हम लोग स्टेप ओवर करते हैं तो हम लोग जानते हैं हम लोग सट तुरंत ही नीचे आ जाते हैं। इसका क्या मतलब हो रहा है कि मतलब कि क्या कॉल फ़ंक्शन खाली एक ही अपना एक ही प्रोग्राम एग्जीक्यूट कर रहा है या फिर एक ही एड्रेस के ऊपर एग्जीक्यूशन कर रहा है, ऐसा नहीं होगा।
Call function भी एक जंप टाइप का ही फ़ंक्शन होता है। जैसे कि जंप है, जंप को हमने दबाया और हम लोग ऊपर चले गए और जितने भी हमारे इंस्ट्रक्शन थे उनको एक्सिक्यूट किया हम लोगों ने, फिर हम लोग आ गए वापस से। तो कॉल फ़ंक्शन क्या करता है, कॉल फ़ंक्शन भी जंप फ़ंक्शन की तरह काम करता है, पर जंप में हमें दिखता है कि हम लोग ऊपर जा रहे हैं, पर कॉल में हमें दिखेगा नहीं कि हम लोग ऊपर जा रहे हैं। तो कॉल के ऊपर जैसे ही आया, पर अगर हमें देखना है कि कॉल फ़ंक्शन कर क्या रहा है आखिरकार, यहाँ पे देखिए क्या बताया जा रहा है, कॉल करो अनटाइटल्ड वन क्या है हमारा, यही ई फ़ाइल है जो हम लोग इसमें लगाए हैं। अनटाइटल्ड वन के इस एड्रेस के ऊपर आपको कॉल करनी है, ये ये कह रहा है। लेकिन अगर हम लोग यहाँ से स्टेप ओवर कर देंगे तो हम लोग नीचे बढ़ाएँगे, हम लोगों को इसके बारे में इंटरनल डिटेल्स नहीं पता चलेंगी। तो इंटरनल डिटेल पता करने के लिए हमें यहाँ पे एक नए बटन का सहारा लेना पड़ेगा जिसका नाम है स्टेप इनटू। मतलब स्टेप ओवर क्या होता था, एक फ़ंक्शन से ऊपर से दूसरे फ़ंक्शन के ऊपर चले जाते थे। स्टेप इनटू का मतलब क्या है, इस फ़ंक्शन के अंदर जिस जगह पे कॉलिंग हो रही है हमें उस जगह पे चले जाना है, ठीक है। तो आइए हम लोग देख लेते हैं, ये एड्रेस आप लोग ध्यान रखिएगा four zero two six A zero, ठीक है। हम लोग यहाँ से स्टेप इनटू करते हैं और हम लोग चले आए हैं four zero two six A zero. I hope कि आपको कॉल फ़ंक्शन का इतना सा सेक्शन समझ में आएगा। आइए मैं एक दो और आपको कॉल फ़ंक्शन के एग्जांपल समझा दे रहा हूँ, उसके बाद हम लोग video को खत्म करेंगे, ज़्यादा और इस video में है नहीं। तो हम लोग नीचे चलते हैं और नीचे चलते हैं। यहाँ पे देखिए ये भी एक जंप है। अगर आपको पता चलेगा कि जंप, मतलब आप मुझे बताइए कि ये जंप हो रहा है कि नहीं, आप अपने आप से सोचिए। जो मैंने मतलब अपनी लास्ट video में आपको बताया था कि जंप कैसे पता करना है, आपको पता है? तो I hope कि आप लोगों ने सही अंदाजा लगाया था, यहाँ पे जंप होगा। पहली चीज़ तो हमारी यहाँ पे रेड कलर की लाइन आ रही है, दूसरी चीज़ यहाँ पे लिख के आ रहा है जंप इज टेकन, ठीक है। तो यहाँ से जंप होके कहाँ पे जाएगा, इस एड्रेस के ऊपर जंप होके आएगा। तो हम लोगों ने स्टेप ओवर किया और हम लोग इस एड्रेस के ऊपर पहुँच गए। अब कॉल फ़ंक्शन के साथ ही एक फ़ंक्शन कहलाता है रिटर्न फ़ंक्शन। ये रिटर्न फ़ंक्शन क्या कहता है कि कॉल फ़ंक्शन ने हमें यहाँ पे भेजा, इस एड्रेस के पास भेजा, और हमें इस एड्रेस के पास क्या करना था, इतने सारे अपने कमांड को एक्सिक्यूट करना था, इतने सारे इंस्ट्रक्शंस को हमें एक्सिक्यूट करना था। एक्सिक्यूट कर लेंगे जब हम लोग, तो फिर हम लोगों को वापस से अपने उसी पोजीशन पे जाना पड़ेगा जहाँ से हम लोगों ने कॉल फ़ंक्शन के ऊपर चालू किया था काम करना। तो ये रिटर्न फ़ंक्शन हमें वापस से उसी जगह भेज देगा। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, स्टेप ओवर। स्टेप ओवर जैसे रिटर्न के पास आ गए, अब हम लोग अब वापस से स्टेप ओवर जैसे ही करेंगे तो हम लोग इस जगह पे नहीं जाएँगे, रिटर्न फ़ंक्शन हमें वहीं पे भेज देगा जहाँ पे कॉल फ़ंक्शन था हमारा। तो यहाँ से हम लोगों ने नेक्स्ट किया और मतलब स्टेप ओवर किया, तो यहीं पे देख लीजिए हम लोग आ चुके हैं। इसी के जस्ट ऊपर हमारा ये देखिए कॉल फ़ंक्शन था, इसी के ऊपर जस्ट कॉल फ़ंक्शन था, हम लोग कॉल फ़ंक्शन के अंदर चले गए थे। तो स्टेप इनटू हम लोगों ने किया था और रिटर्न फ़ंक्शन की मदद से हम लोग कॉल के अंदर जितने भी इंस्ट्रक्शन थे उनको एक्सिक्यूट कराया और हम लोग आ गए हैं इस जगह पे। तो आइए हम लोग स्टेप ओवर करते हैं और करते हैं और देखते हैं और कॉल्स के बारे में। तो यहाँ पे ये बताइए कि ये जो जंप फ़ंक्शन है, क्या ये जंप लेगा कि नहीं लेगा, आप हमें ये बताइए पहले। आई थिंक कि आप लोगों ने सही आंसर दिया था, ये जंप नहीं लेगा। पहली चीज लाइन रेड है ही नहीं, और यहाँ पे देखिए लिखा है जंप इज नॉट टेकन, ठीक है। यहाँ पे टेस्ट तो हो रहा है पर ये जंप नहीं लेगा। तो आइए हम लोग नेक्स्ट पढ़ते हैं और चलते हैं आगे।
अब यहाँ पे इस जंप के ऊपर हम लोग आए थे तो इसने जंप ले ली। अब I know कि आप लोगों को जंप के बारे में काफ़ी कुछ पता चल गया होगा। तो अभी ये कॉल फ़ंक्शन के ऊपर हम लोग नहीं आए हैं, यानी कि इसने जंप ली और हम लोग को कॉल के आगे निकाल दिया, ठीक है। तो हम लोग और आगे चलते हैं, और आगे चलते हैं। यहाँ पे जंप है, ये बताइए जंप होगी कि नहीं होगी? ये लाइन को ध्यान से देखिए, ये रेड है कि ऑरेंज है, आप लोग बताइए। तो I know कि आप लोगों ने सही बताया होगा, जंप इज़ नॉट टेकन, यहाँ पे जंप नहीं होगी। तो क्यों? क्योंकि यहाँ पे लिखा भी हुआ है और लाइन ऑरेंज है। तो स्टेप ओवर करते हैं और करते हैं और यहाँ पे आ गए हैं। अब इसके बारे में बताइए जंप होगी कि नहीं होगी? बिल्कुल सही, आप लोगों ने सही बताया है, जंप नहीं होगी, जंप इज़ नॉट टेकन. तो यहाँ पे आप लोग बता सकते हैं कि जंप होगी या नहीं होगी? बिल्कुल सही, यहाँ पे जंप होगी। तो आइए हम लोग आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे देखिए एक और कॉल फ़ंक्शन है। अब अगर हम लोगों को इस कॉल फ़ंक्शन के अंदर जाना होगा तो बताइए कौन से हम लोग बटन का यूज करने वाले हैं? बिल्कुल सही, अगर हम लोगों को कॉल फ़ंक्शन के अंदर जाना होगा तो हमें यूज करना होगा स्टेप इनटू का। स्टेप इनटू हमने दबाया तो ये कहाँ पे जा रहा है इसको हम लोग देखते हैं। अभी फिलहाल यहाँ पे कोई एड्रेस तो नहीं दिखा रहा है, पर ये कुछ जंप से रिलेटेड कोई इंस्ट्रक्शन लग रहा है। तो स्टेप इनटू जरा करके देखते हैं। ये मैंने की और यहाँ पे देखिए कोई जंप से रिलेटेड इंस्ट्रक्शन था, वहाँ पे चलाया। तो इससे हमें क्या पता चला, कई बार कॉल के सामने हमें एड्रेसेस नहीं मिल सकते हैं, पर स्टेप इनटू जैसे ही हम लोग करेंगे हम लोग उस जगह पे पहुँच जाएँगे जहाँ पे कॉल हो रही है। तो यहाँ पे देखिए जंप वापस से उसने किया है, जो जंप वाले इंस्ट्रक्शन पे थे वहाँ पे जंप उसने किया और हम लोगों को वापस से ले आया है। अब हम लोगों को रिटर्न ढूंढना है, जब रिटर्न आएगा तभी हम लोग जिस लास्ट कॉल के ऊपर थे उस लास्ट कॉल के ऊपर जा पाएँगे। तो यहाँ पे देखिए जंप है, तो मुझे लगता है कि ये जंप हो जाएगी क्योंकि ये देखिए कॉल के पास है, पर वो तो आने के बाद पता चलेगा कि जंप होगी या नहीं। तो ये देखिए यहाँ पे जंप होगा, जंप इज़ टेकन है यहाँ पे, और ये हम लोग बढ़ेंगे इस जगह पे। तो यहाँ से जंप हम लोगों ने कर दी है और इस जगह पे आ गए हैं। अब वापस से हम लोग चलते हैं और आगे, फिर से जंप हो रही है। अब ये देखिए जंप वापस से ऊपर क्यों जा रही है, तो यहाँ पे एक छोटा सा लूप लगा हुआ है। जंप अगर एक बार नीचे हो फिर से वापस से ऊपर हो और ऐसे ही कई बार होने लगे तो समझ जाइए वहाँ पे कोई लूप हो रहा है, कोई लूप का काम चल रहा है। यहाँ पे देखिए अब वापस से क्या हम लोग आगे बढ़ पाते हैं या नहीं, तो ये देखिए एक बार और लूप चला और अब क्या होगा, जंप इज़ नॉट टेकन अब की बार आ गया है, तो लूप हमारा एंड हो चुका है। तो आइए अब हम लोग चलते हैं अपने रिटर्न फ़ंक्शन के ऊपर। रिटर्न फ़ंक्शन के ऊपर जैसे ही आएँगे तो लास्ट बार जहाँ पे भी हम लोगों ने कॉल फ़ंक्शन का यूज किया था हम लोग वहीं पहुँच जाएँगे। तो इस जंप के जस्ट ऊपर आई थिंक कॉल होना चाहिए। तो यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होगे ये है हमारा कॉल फ़ंक्शन। तो आई होप सो कि आप लोग इसकी प्रैक्टिस करेंगे, आगे आप लोग खुद से देखेंगे कि कॉल फ़ंक्शंस और कौन-कौन से होते हैं और खुद से ट्राई करेंगे आप लोग कॉल फ़ंक्शन के बारे में। तो मेरी वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। आई होप कि आप लोगों को ये ट्यूटोरियल पसंद आया हो और आप लोगों को कुछ इससे सीखने को मिला हो।